हे गाइस, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं D-mart के ऑनर के बारे में। देखिए, जिनके पास D-mart है, जो D-mart के मालिक हैं, वो भी स्टॉक Market में काम करते हैं और उनकी जो हिस्सेदारी है लगभग 51% के आसपास जो हिस्सेदारी है D-mart में, सही है, जो D-mart स्टॉक के बारे में हम बात करें उसके बारे में। लेकिन वो, वो क्या आपको लगता है कि वो केवल मात्र केवल वो D-mart में ही इन्वेस्टमेंट करते हैं? नहीं, D-mart से और भी बहुत सारे ऐसे स्टॉक है जहाँ पर उन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट को डाइवर्सिफाई कर रखा है, क्योंकि उनको पता है कि भाई ये डाइवर्सिफाई की वजह से ही ये D-mart खड़ा हुआ है, है कि नहीं है? बात सही है ना? जिसका नाम है राधा किशन दमानी। देखिए, जब Market गिर रहा था तो D-mart भी गिर रहा था, है कि नहीं? लेकिन ये क्या कर रहे थे कि भाई छोटे-छोटे स्टॉक में पैसा लगा रहे थे और वहाँ पर दबा के पैसा बना रहे थे। और एक और ऐसा स्टॉक मैं आपको बताऊँगा जिसका प्राइस लगभग थर्टी, थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास चल रहा है, सही है, अराउंड थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास ही चल रहा है और वो D-mart से भी तेज़ भाग रहा है, D-mart से भी तेज़। लगभग 13 लाख शेयर इन्होंने खरीद रखा है वो स्टॉक में, 13 लाख शेयर। और भाई लॉस होने की संभावना मैं आपको बोलूँगा 100 में से लगभग 20% ही चांसेस है लॉस हो सकता है, नहीं तो 80% चांसेस है कि केवल प्रॉफिट होगा। ये मेरे हिसाब से लगता है, क्योंकि भाई जो हिसाब से इन्होंने स्टॉक को ख़रीदा है ना, जिस प्राइस में, आप भी देख कर बोलोगे कि हाँ रिस्क रिवॉर्ड दोनों फेवरेबल है वहाँ पर। और D-mart में भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन आज के डेट में लगभग 6% से भी ऊपर आप लोगों को तेज़ी देखने को मिली है। तो जिन्होंने भी D-mart खरीदा होगा भाई, जो लॉस वगैरह आपका हुआ होगा वो रिकवर आ चुका है, रिकवर हो चुका है। लेकिन D-mart ने कुछ खास रिटर्न नहीं दिया लगभग 6 मंथ के आसपास, क्योंकि भाई रिलायंस रिटेल की वजह से ये थोड़ी बहुत मुसीबत में पड़ चुका था। और D-mart ने एक गलती भी की थी, गलती ये किया था कि इसका जो भी स्टोर था वो फिजिकली था, मेंटली नहीं था, ऑनलाइन नहीं था। और रिलायंस इंडस्ट्री क्या करना चाहता था, पूरे रिलायंस क्या करना चाहता था, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का किंग बनना चाहता था with the help of Jio. और उसके बाद तो D-mart को डूबने में मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा टाइम लगने वाला था। लेकिन अभी कुछ प्रॉब्लम चल रही है जिसकी वजह से यहाँ पर देख लीजिए ये स्टॉक में काफ़ी अच्छा आप लोग को प्रॉफिट देखने के मिल रही है अभी कुछ, लेकिन इसका एक पैटर्न बन चुका है, यही रेंज में ये स्टॉक कभी भी रहता है, यही रेंज में। मतलब इससे ये पता चलता है कि इसके आसपास अगर स्टॉक आता है तो फिर खरीदने का मौका होगा। ये एक चार्ट पैटर्न को कभी भी हमें फॉलो करना चाहिए। देखिए चार्ट पैटर्न बनते रहता है, किसी भी स्टॉक में चार्ट पैटर्न बनता है। तो इन्होंने क्या किया था, पहले ये भी छोटे इन्वेस्टर थे हमारी तरह, ये क्या करते थे, छोटे-छोटे स्टॉक में पैसा लगाते थे, छोटे-छोटे स्टॉक में। और उनके बाद इन्होंने क्या कमाया, करोड़ों रुपए कमाए। करोड़ों बनाने के बाद इन्होंने खुद की कंपनी खड़ी कर ली, खुद की कंपनी, और जिसके कंपनी में हम लोग इन्वेस्ट करते हैं, मतलब पहले वो इन्वेस्ट करते थे, अब हमें इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो देख लीजिए जिस स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं उसका शेयर का प्राइस लगभग फिर थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास चल रहा और टेन परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है नाइन पॉइंट एट सिक्स परसेंट के आसपास, पूरी तरीके से टेन परसेंट है।
और देखिए Market आराम से ओपन हुआ था, बहुत ईजिली Market आराम से ओपन हुआ था। कितने में ओपन हुआ था तो यहाँ देख लीजिए थर्टी टू रुपीज़ में ओपन गया था, लोएस्ट भी गया था थर्टी वन के आसपास और हाईएस्ट मारा लगभग थर्टी फाइव के आसपास और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा। और देखिए अगर फाइव डेज़ में दिखाऊंगा तो Market गिर ही रहा था, गजब का शानदार अपर सर्किट देखने को मिला। और भाई सबको पता था, सबको पता था ये सर्किट आज नहीं तो कल लगने वाला था। मैंने खुद इसके ऊपर पाँच वीडियो बना रखे हैं, ये स्टॉक के ऊपर मैंने खुद पाँच वीडियो बना रखे हैं। और वन मंथ में देखेगा तो ये स्टॉक पूरी तरीके से कंसोलिडेट कर रहा था थर्टी रुपीज़ के आसपास ही। सिक्स मंथ में देखेगा तो काफ़ी ज़्यादा ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाने की काम करता है। और जिस कंपनी के बारे में हम बात कर रहे हैं भाई उसका नाम है सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। आपको लगता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर वाली कंपनी कोविड नाइन्टीन की वजह से चल पाई है? बिल्कुल नहीं चल पाई है, लेकिन अब चल रही है भाई। रियल स्टेट वाली कंपनी चल रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर वाली कंपनी चल रही है, सीमेंट वाली कंपनी में आपको ज़्यादा जंप देखने को मिल रहा है। और IT, chemical, pharma, ये सब तो पहले ही, वो सब तो पहले ही मतलब रिकवर कर चुके हैं। अब ये सब कंपनी जो है रिकवर कर रहे हैं, सही है। तो उसी में से आता है सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर। देखिए इसका चार्ट पैटर्न बन चुका है, ये जब भी ऊपर जाता है तो नीचे आता, फिर ऊपर जाता, फिर नीचे आता, फिर ऊपर जाता, नीचे आता, फिर ऊपर जाता, नीचे आता। तो अभी अगर देखेगा ना तो इसका इसका शेयर का प्राइस है जो पूरी तरीके से नीचे में दौड़ रहा, मतलब इसके पास डाउन लेवल जो है मतलब बहुत लिमिटेड है और ऊपर जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है, ऊपर जाने की संभावना बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और देखिए मैं बोलूँ या ना बोलूँ वो तो सेकेंडरी होगा, प्राइमरी हम देखेंगे भाई लोगों ने माल खरीदा या नहीं खरीदा, तो 86% माल गायब हो चुका, 86% काम खत्म हो चुका, लोगों ने खरीदा और खरीद के चुपके से घर लेके गए हैं। बचा कितना है तो बहुत कम ही बचा है, 10-15% के आसपास। वो भी मुझे लगता है कि दो दिन के अंदर खत्म ही हो जाएगा। मतलब जिस तरीके से लोग उठा रहे हैं भाई, ये आज का आपको बताया जा रहा है, केवल एक दिन का, एक दिन में इतना ज़्यादा लोगों ने खरीदारी की है। और ये स्टॉक ने भी यहाँ पर देख सकते हैं लोग बड़ा क्वांटिटी उठाते हैं भाई, क्योंकि छोटा स्टॉक है ना इसलिए लोग बड़ा क्वांटिटी उठाते हैं। थर्टी फाइव रुपीज़ के प्राइस पर भी खरीदने के लिए तैयार होते हैं। और अभी जो इसका फिफ्टी टू वीक हाई भी अगर आप देख लोगे तो लगभग सिक्सटी फोर रुपीज़ के आसपास है, लोएस्ट सिक्सटीन रुपीज़ के आसपास है। मतलब ये स्टॉक अराउंड ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास दिखेगा, बहुत कम चांस है, लेकिन फिर भी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास अगर आपको दिखेगा तो किसी भी हालत पे छोड़ना नहीं है, किसी भी हालत में नहीं छोड़ना। मैं खुद ही बोल रहा हूँ ना, ये स्टॉक के ऊपर पाँच वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं कि भाई ये स्टॉक को कैसे भूल सकते हो। हालांकि मैंने भी खरीदा था बीच में, फिर बेच दिया, बहुत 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 ज़्यादा टाइम ले रहा था और ज़्यादा पैसा मैंने नहीं लगाया था उस टाइम, सही है। तो लेकिन फिर मैं इसको दोबारा ख़रीदना चाहता हूँ, क्योंकि ये स्टॉक मुझे लगता है कि जब इंफ्रास्ट्रक्चर चलेगा तो चलने की और कीमत रखेगा। और ये रहा आपके सामने, ये है देख लीजिए राधा किशन दमानी जी का ये जो पोर्टफोलियो है, जहां पर आपको बताया जा रहा है सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड उनके पोर्टफोलियो में मौजूद है। थर्टी फाइव रुपीज़ यहाँ पर आपको अभी प्राइस बताया जा रहा है जो चल रहा है, और थर्टीन लाख के आसपास उन्होंने क्वांटिटी खरीद रखे हैं। और अगर आपको अभी भी बिलीव नहीं है तो देख लीजिए भाई D-mart के ऑनर है, D-mart का इनके पास कितनी हिस्सेदारी है, ये रहा आपके पास D-mart. और भाई ये तो सबसे बड़ी हिस्सेदारी इनके पास हो गई, क्योंकि भाई ये ऑनर है ना। तो यहाँ पर देख लीजिए लगभग fifty one point four eight percent के आसपास इनके पास है, सही है। सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट इन्होंने यही कंपनी में कर रखा है और इनका पोर्टफोलियो है ये। तो इन्होंने ये स्टॉक को पहले से ही खरीद रखा था, जिसका नाम है सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर।
तो भाई कंपनी ने यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को जो रिज़ल्ट है वो नेगेटिव में इसने जो है परफॉर्म किया है और उसके बाद ये मिडिल बेरिश में भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है क्योंकि उतना ज़्यादा अच्छा स्टॉक नहीं है, पहले ही बहुत ज़्यादा गिर चुका है भाई, रिस्क देखने को मिल रहा है ये स्टॉक में अगर आप चारों तरफ से देखने को मिलोगे। और ये पूरी जो कंपनी है ये अंडर परफॉर्म कर रही है, अंडर परफॉर्म कर रही है और इस वजह से स्टॉक का प्राइस जो है बहुत ऊपर से नीचे गिर चुका है। तो ये रहा, मैंने जैसे कि आपको पहले ही बोला कि मैंने भाई इस कंपनी के बारे में पहले ही वीडियो बना रखे थे। यहाँ देख लीजिए ट्वेंटी फोर मोर ट्वेंटी ट्वेंटी को, और इसमें मैंने आपको साफ साफ बोला था कि भाई देखिए राधा किशन जमानी जो है जो बड़े क्वांटिटी में वहाँ पर माल उठा रहे हैं, हो सकता है आपको ज़्यादा ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो एक बार थोड़ा सा आपको दो मिनट का टाइम लेके स्टॉक को ज़रूर देखना चाहिए, बड़ा प्रॉफिट मिलने का चांस है भाई, रिस्क तो लेना पड़ेगा।
ये बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको कंपनी कल को दिन चल गया तो हो सकता है कि आपकी किस्मत भी बदल सकती है। तो हमें ट्राई करना चाहिए दोस्तों, ऐसा हो कि हम ट्राई भी ना करें तब हम लाइफ में सक्सेस नहीं पहुँच सकते, ठीक है। सक्सेस को तब हम अचीव नहीं कर सकते, पहले तो हमें ट्राई करना पड़ेगा, इसलिए कंपनी को आप जरूर एक बार देख लीजिए। और शायद मुझे नहीं लगता होगा कि दोस्तों इस स्टॉक के बारे में सब लोगों को पता होगा, तो इसलिए मैंने एक बार इन्फॉर्म कर दिया। जिनको नहीं पता है वो भी इनके बारे में रिसर्च कर सकते हैं, क्योंकि अब उनके पास नाम पता चला गया, ठीक है, सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। तो अगर आप चाहते हो तो मेरी तरफ से, अगर मेरे तरफ से अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं बोलूँगा दोस्तों बिल्कुल कंपनी को खरीदना है और दम भर खरीदना है दोस्तों, दबा के जितना बड़ा आप खरीदोगे उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट। बाकी आपकी मर्जी, आपको।
तो देख लिया आप लोगों ने, मैंने आपको लगभग ट्वेंटी थ्री रुपीज़ के आसपास बोल रहा है और उसके बाद मैं सच बोल रहा हूँ ये स्टॉक ट्वेंटी थ्री रुपीज़ से ये थर्टी रुपीज़ तक गया था भाई, महीने हो गए, दो महीने हो गए, ये स्टॉक चलने का नाम ही नहीं ले रहा, नाम ही नहीं ले रहा, दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, मतलब सभी लोग थक चुके थे, चलने का नाम ही ले रहा था। और फिर भी आज के रेट में ट्वेंटी रुपीज़ का स्टॉक कितने में चल रहा तो थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास चल रहा, समझ रहे हो। तो कल के डेट में ये और भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता, सही सही है, कल के डेट में और भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। मैं आपको बोलूँगा दो मिनट का टाइम लीजिए, रिसर्च कीजिए। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरा एक और नया यूट्यूब चैनल है, अगर आप उसको सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है परफेक्ट वे ऑफ Market का यूट्यूब चैनल पार्ट टू करके, आप वहाँ पर जाके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज देने की कोशिश करूँगा। अभी तो वो चैनल बस मैंने स्टार्ट किया तो थोड़ा टाइम लगेगा। अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हो तो, और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हैं तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। देखिए भाई, अगर आपको डीमेट अकाउंट फ्री में दिया जा रहा है तो धीरे धीरे आप लोगों को नॉलेज वगैरह भी दिया जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है, ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, इंट्राडे फ्यूचर ऑप्शन, ये सब बताया जाएगा। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ये ग्रुप में आप लोग को नॉलेज वगैरह दिया जाता है और केवल ट्वेंटी रुपीज़ लिया जाता है, वो भी इंट्रा डे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।